Largest learning platform Unacademy NDA Air Force X and Y group Navy के लिए आप लोगों को बहुत ही अच्छा मौका दे रही है। अगर आप चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो Unacademy को। वहाँ पे जाकर के आप प्लस में सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। अगर आप प्लस में सब्सक्रिप्शन लोगे तो आप एक महीना, तीन महीना, छः महीना, बारह महीने, चौबीस महीने का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। यहाँ पे प्राइस डिटेल्स आपके सामने है। साथ ही साथ अगर यहाँ पे आप मेरा कोड, रेफरल कोड यूज़ करोगे अभिषेक कुमार जीरो जीरो सेवन, तो उससे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। और डिस्काउंट मिलने के बाद आपकी जो प्राइसिंग हो जाएगी आठ हज़ार वाले कोर्स में बहत्तर सौ हो जाएगी। साथ ही साथ औरों के लिए भी आप देख सकते हो दूसरे जो कोर्सेज हैं उसमें क्या होगा। तो आप ज़रूर रेफरल कोड का यूज़ कीजिएगा अगर आप जा कर के लेते हो तो। यहाँ से आप देख सकते हो क्या क्या मिलेगा आपको। प्लस में डेली लाइव क्लासेस मिलेंगी भाई। उसके बाद आपको लाइव टेस्ट क्विज मिलेगा, वो भी आप लगा सकते हो। साथ ही साथ स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिलेंगी, अनलिमिटेड एसेस मिलेगा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं वो आपको मिलेंगी। और इंडिया के जो डिफेंस कैटेगरी में टॉप एजुकेटर्स हैं वो आपको लाइव क्लासेस देंगे, लाइव सेशंस आपसे लेंगे और आपको कराएंगे। ठीक है, ये सब चीज़ें हैं। और आप जो भी टॉप क्रिएटर्स को देख रहे हो वो वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। साथ ही साथ आपको कंप्रिहेंसिव सिलेबस मिल जाएगा NDA, air force, navy, AFCAT, CDA सब के लिए। तो अगर आप चाहो तो आप ज्वाइन कर सकते हो और वहाँ पे तैयारी कर सकते हो। ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना होगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। हेलो गाइस, कैसे हो? I hope कि आप सब लोग ठीक होंगे। मैं हूं अभिषेक और आप देखना शुरू कर चुके हैं study with Abhishek. Guys, Indian air force ने AFCAT के लिए नोटिफिकेशन रिलीज़ कर दिया है और उसे हम आज इस वीडियो में एनालाइज करने वाले हैं, एक एक चीज़ को बताने वाला हूं। और अगर आप इंटरेस्टेड हो, एलिजिबल हो, जाना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले बोलना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना और साथ ही साथ टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। चलिए शुरू करते हैं और बात करते हैं एक एक चीज़ पे नोटिफिकेशन को ओपन करके। सो, ये है अपना नोटिफिकेशन जो कि रिलीज़ किया गया है इंडियन एयरफोर्स की तरफ से। अब यहाँ पे चीज़ें साफ-साफ लिखी गई हैं, शुरू करते हैं। Invites men and women from Indian citizen as per citizenship act 1955 to be a part of the Indian Air Force as commission officer in flying and ground duty, technical and non technical branches. उसके बाद आगे है registration for online application will open on first of December 2020 and close on thirty of December 2020, यानी कि 1 दिसंबर 2020 से लेकर के आप इकतीस सॉरी तीस दिसंबर 2020 के बीच में अप्लाई कर पाएंगे ये वेबसाइट के थ्रू। यहाँ पे जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसका लिंक दिया गया है, यह आप देख सकते हैं। यहाँ पे दो लिंक अटैच किए गए हैं, दोनों में से किसी के थ्रू भी आप कर सकते हैं। खैर वो तो अभी दूर की बात है। अब आगे बढ़ आगे है air force common admission test, जिसे हम AFCAT बोलते हैं शॉर्ट में।
One twenty twenty one NCC special entry for course commencing in January 2022। तो ये जो कोर्स होगा ये जनवरी 2022 में शुरू होगा, ठीक है, ये चीज़ यहाँ पे लिखी गई है। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं एंट्री के बारे में। तो इसके लिए दो एंट्री है, एक है AFCAT एंट्री और दूसरी है एनसीसी स्पेशल एंट्री। सबसे बा-, पहले बात करते हैं AFCAT एंट्री के बारे में। तो इसमें ब्रांचेस कौन-कौन से हैं, एक है फ्लाइंग ब्रांच, एक होगा ग्राउंड ड्यूटी जो कि टेक्निकल होगा, और एक ग्राउंड ड्यूटी नॉन टेक्निकल, ठीक है, ये ब्रांचेस हो गए। अब इसमें कोर्स नंबर आप यहाँ से देख सकते हो, ये आपकी स्क्रीन पर है। आगे बढ़ते हैं, वैकेंसीज की अगर बात करें तो AFCAT एंट्री में जो फ्लाइंग ब्रांच है इसमें एसएससी की टोटल 69 वैकेंसीज हैं, ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो। और उसके बाद बाकी इसमें आप देखो अलग-अलग करके दिया गया है, ज़्यादा टाइम लग जाएगा एक एक चीज़ समझाऊंगा तो, ठीक है, तो आप खुद देख सकते हो, इतना तो समझ सकते हो। उसके बाद एनसीसी स्पेशल एंट्री जो है ये इसमें एक ही ब्रांच है फ्लाइंग का, और उसके लिए यहाँ पे कोर्स नंबर दिया गया है एंड यहाँ पे लिखा गया है कि 10% seats out of CDSE vacancies for PC and 10% seats out of AFCAT vacancies for SSC. तो जो AFCAT की एसएससी की जो वैकेंसीज हैं उसमें से 10% और CDSE की जो वैकेंसीज हैं उसमें से 10% सीट्स इसमें होंगी, एलिजिबल होंगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। डिस्क्लेमर में कुछ चीज़ें लिखी गई हैं वो आप खुद पढ़ लेना। और उसके बाद type of commission PC for men, SSC for men and women दोनों के लिए है। अब एज की बात करते हैं तो एज में अगर हम बात करें तो जो फ्लाइंग ब्रांच होगा उसमें आपकी एज देख लो क्या होनी चाहिए, 20 to 24 years as on first January 2022, यानी कि 20 से 24 साल के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। कब? फर्स्ट ऑफ जनवरी 2022 को, याद रखना। उसके बाद आपकी जो अगर एग्जांपल में बात की जाए कि डेट ऑफ बर्थ क्या होनी चाहिए तो 2 जनवरी उन्नीस से लेकर के, ठीक है, ये आप देख लो, 2 जनवरी उन्नीस से लेकर 1 जनवरी 2002 के बीच में अगर आपका है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। अब साथ ही साथ अगर बात करें अपर एज लिमिट के लिए तो अपर एज लिमिट में आपका जो होना चाहिए वो यहाँ से देख सकते हो, commercial pilot licence issued by DGCA, अगर ये है तो आपका रिलैक्सेबल है कब तक, 26 साल तक, यानी आप 26 साल तक एलिजिबल हो, यानी आपकी डेट ऑफ बर्थ 2 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे से लेकर 1 जनवरी 2002 के बीच में है तब भी आप चलेगा आपका, ठीक है। चलो ग्राउंड ड्यूटी की अगर बात करें तो टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों ब्रांचेस हैं इसमें। अब अगर हम बात करें इसके लिए तो यहाँ पे 20 से 26 साल तक दिया गया है एज लिमिट, और इसमें आपका 1 जनवरी 2022 से जो है ये ऐड किया जाएगा, ठीक है। और इसमें आपकी जो एज है, डेट ऑफ बर्थ है, वो होनी चाहिए 2 जनवरी 1996 से लेकर फर्स्ट ऑफ जनवरी 2002, ठीक है, ये होनी चाहिए, बोथ डेट्स इंक्लूसिव। तो ये डेट्स भी ऐड हो सकती हैं, ठीक है। मान लो इन दोनों डेट्स में से किसी में आपका डेट ऑफ बर्थ है तो वो भी चलेगा। आगे नोटिफिकेशन के बारे में चीज़ें दी गई हैं, वेबसाइट तो आपको पता ही है, ठीक है। और ट्रेनिंग के बारे में बताया गया है और भी कुछ चीज़ें दी गई हैं जो कि आप खुद पढ़ सकते हो। मैं इसका जो ये PDF होगा पूरा मैं टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, वहाँ से जा कर के देख लेना आप। तो और कुछ इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, जो इसका एग्जामिनेशन होगा वो देख लो और कैसे आपको अप्लाई करना है वो जान लो। तो conduct of online testing for AFCAT examination and fee structure. Online testing जो होगी इसकी वो AFCAT एंट्री की वेरियस सेंटर्स पे कराई जाएंगी। कैंडिडेट्स जो लोग रजिस्टर करेंगे AFCAT एंट्री के लिए उन्हें एक अमाउंट पे करना होगा, वो अमाउंट आपका होगा दो सौ पचास रुपया का, जो कि नॉन रिफंडेबल होगा, यानी वो रिफंड नहीं होगा एक बार अगर आप पे कर देते हैं तो, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ें लिखी गई हैं और आपका एग्ज़ाम जो है वो ये नहीं बताया गया, हमेशा बता दिया जाता था कि एग्ज़ाम डेट्स क्या होंगी, इस बार नहीं बताया गया है। साथ ही साथ मैरिटल स्टेटस में यहाँ पे थोड़ी सी चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। मैरिटल स्टेटस में लिखा गया है कि अगर आपकी एज 25 साल से कम है और तो, तो आप अनमैरिड होनी ही चाहिए, ठीक है, जब कोर्स कमेंस होगा उस टाइम पे, यानी कि 1 जनवरी 2022 में, ठीक है। और अगर आपका 25 से ज़्यादा है तो फिर चलेगा। और साथ ही साथ ये भी लिखा गया है कि जो भी लोग विधवा हैं यानी विडोज़ हैं, विडोअर्स हैं यानी विधुर लोग जो हैं, जो लड़के हैं, साथ ही साथ डिवोर्सेज जो हैं वो अगर 25 साल से कम उम्र के हैं तो वो एलिजिबल नहीं है, अगर ज़्यादा के हैं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे ये चीज़ें ऐसा तो नहीं बताया गया है, लेकिन यहाँ पे दिखाया गया है कि बिलो 25 है अगर तो आपका नहीं है, नहीं एलिजिबल हो आप, ठीक है। ये चीज़ें हैं और कुछ ज़्यादा नहीं है यहाँ पे। तो मैंने सब कुछ बता दिया। यहाँ पे फिजिकल कंडीशन जो है वो 1.6 किलोमीटर की रेस होगी जो कि 10 मिनट्स में कंप्लीट करनी होगी। साथ ही साथ 10 पुशअप्स लगाने होंगे, 3 चिनअप्स लगाने होंगे, बस इतना ही आप लगाओगे आपका हो जाएगा। तो मैं भी इसके लिए अप्लाई करने के बारे में सोच रहा हूँ, मैं अप्लाई करूँगा तो बहुत सारी चीज़ें आपको बताऊँगा कि क्या-क्या है और क्या चीज़ें हो सकती हैं इसमें। तो अगर आप इसके बारे में किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर कर देना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। 1 दिसंबर से 30 दिसंबर के बीच में आप अप्लाई कर सकते हैं। Thank you so much guys.